नमस्कार, Crescent Education Classes में आप सभी का स्वागत हैं दोस्तों हमारे चैनल के द्वारा विसेश सीरीज चलाई गई है Mathematics और Reasoning की Special Classes हम आपको Provide करवा रहे हैं I hope कि ये सीरीज आपको Help करेगी आगामी एक्जाम like CSAT, PCS का Second Paper जो की काफी महत्वपूर्ण होने वाला है जिसको Qualify करना Important है इसके अलावा अन्य एक्जाम, RO, ARO, पटवारी सभी में दोस्तों ये सीरीज आपको Help करेगी इसके अलावा आपको Central Government के एक्जाम में भी ये सीरीज Help करने वाली है तो इस सीरीज को बिलकुल भी Miss न करे हमारी कोसिस रहेगी कि आपको रोज सुबह 8 बजे Special Classes Provide करवाई जाएं तो रोज सुबह 8 बजे तयार रहिए Mathematics और Reasoning के Questions करने के लिए तो आज का टॉपिक रहेगा दोस्तों वर्गमूल, घनमूल इसके अलावा दोस्तों हम Cyclicity के बारे में डिसकस करेंगे और घातांक और करनी पर भी Questions को करेंगे तो बहुत Important आज का टॉपिक रहने वाला बहुत सारे Facts आपको दोस्तों जानने को मिलेंगे तो वीडियो को जरूर शेयर करें तो चलिए शुरू करते हैं तो Friends सबसे पहले आज का टॉपिक पढ़ेंगे वर्गमूल तथा घंमूल वर्गमूल मतलब Square Root और घंमूल का मतलब होता है Cube Root तो वर्गमूल क्या होता है किसी संक्या का वर्गमूल वह संक्या है जिसे अपने से गुणा करने पर दीगे ये संक्या हमको प्राप्त हो जाती है यानि कि अगर आपने X का वर्गमूल निकालना है तो आप इसको इस तरह से Symbolically represent करते हैं Root X से आप इसको व्यक्त करते हैं यानि कि अगर मैं कोई number ले लूँ Root 9 तो Root 9 का मतलब है 3 यानि कि वो संक्या जिसको आप अपने आप से Multiply करेंगे तो आप दुबारा क्या आजाएगा 9 आजाएगा तो इसका मतलब है कि जो square root of 9 है वो actually कितना होता है 3 होता है क्योंकि 3 को 3 से गुणा करने पर 9 आता है यानि कि 3 का वर्ग 9 है तो 9 का वर्ग मूल कितना होता है 3 होता है इसी तरह से दोस्तों जो 16 का वर्ग मूल आप निकालेंगे तो कितना आएगा 4 आएगा इसी तरह से अगर आप 64 का वर्ग मूल निकालेंगे तो वो आएगा 8 क्योंकि जो 8 का square होता है दोस्तों वो क्या होता है 64 होता है 2 का स्क्वायर, 3 का स्क्वायर, 4 का स्क्वायर, 5 का स्क्वायर से लेकर आपको 20 तक के स्क्वायर, even 25-30 तक के भी स्क्वायर आप याद कर सकते हैं, लेकिन फिर भी मैं आप से कहूंगा कि आप 20 तक के स्क्वायर जरूर याद करके जाएं, और इसके अलावा इनके जितने स्क् अब अगला क्या आता है घनमूल तो घनमूल में क्या होगा दोस्तों कि किसी भी संक्या का अगर हमने घनमूल निकालना है तो हमसको कैसे निकालते हैं इस तरह से लिखते हैं देखिए जो स्क्वार रूट है स्क्वार रूट को वैसे एक्चुली ऐसे लिखा जाता है क्योंक तो अगर इसका जो घनमूल है वो बी आता है तो इसका मतलब सिंपल है कि बी का क्यूब करेंगे तो वो एके बराबर आना चाहिए तो आप अगर इसको देखें जैसे कि आट का अगर मैं क्यूब रूट बोलूं यानि कि घनमूल बोलूं तो वो दो के बराबर आना चाहिए क क्योंकि 2 को 3 बारा अपस में गुणा करने से 8 आता है। ठीक है? क्योंकि 2 का घन 8 है, तो 8 का घनमूल कितना होगा? 2 के बराबर होगा. इसी तरह से हम और भी घनमूल निकाल सकते हैं, जैसे कि 125, 125 का घनमूल होगा दोस्तों, वो क्या होगा? वो 5 के बराबर होगा क्योंकि जो 5 का cube है वो 125 के बराबर होता है इसी तरह से 216 का घनमूल भी कितना होता है दोस्तों 6 के बराबर होता है तो यहाँ पर भी दोस्तों आपको वही process अपनानी है कि at least आपको एक से लेके 10 आप 11 तक के घन और घनमूल जरूर याद करने इससे कि हमने square root को दिखा है square root को हम कैसे दिखाते है भई जैसे मान लेते है square root of 3 निकालना है तो मैं इसको यहाँ पर 2 लिखाता हूं तो मैं इसको ऐसे भी लिख सकता हूं 3 की power 1 by 2 ठीक हो गया दोस्तों यह लिखने का तरीका होता है इसी तरह से मैं चाहूं तो जैसे root 5 है तो मै इसको 5 की power 1 by 2 लिख सकता हूं ठीक है इसी तरह से मैं अगर 5 का अगर मेरे को घनमूल निकालना है तो मैं 5 की power 1 by 3 लिख सकता हूं ठीक है ऐसी आगे चलते चले जाएंगे देखिए जैसे कि अभी तक हमने घनमूल पड़ा तो ऐसी दोस्तों आप क्या कर सकते है fourth root भी निका सकते हैं जिससे मैं जो 5 है तो 5 का दोस्तों मैं निकाल दिया fourth root निकाल दिया तो 5 की power कितना हो जाएगा भी 1 by 4 हो जाएगा ठीक है तो अब आप देखिए जैसे कि एक संक्या है A अगर मैं उसका fourth mole निकालूँगा तो वो B के बराबर आएगा इसका simply मतलब है कि A बराबर हो जाना चाहिए B की power 4 ठीक है यानि की B को अगर मैं 4 time multiply करूँगा खुद से तो A की value आनी चाहिए जैसे की for example मुझे 16 का fourth root निकालना है तो वो किसके बराबर आएगा 2 के बराबर क्योंकि जो 2 की power 4 होता है वो 16 के बराबर होता है तो इस तरह से आपको ये समझ में आ जाना च सकते हैं A की अगर मैं 5th root निकालना तो वो B के बराबर होगा तो A बराबर होगा भई B की power 5 ठीक है simple ये concept को आप समझते वे चले जाएए इसको मैं अगर show करूँगा तो ऐसे लिख सकता हूँ A की घात एक बट्टे 5 बराबर हो गया B ठीक हो गया तो दोस्तों ये आपको concept पूरी तरह से clear हो जाने चाहिए और ऐसे ही दोस्तों मैं क्या कर सकता हूँ A की power का nth root निकाल सकता हूँ नth root का मतलब है एक general की बात चली है यहाँ पर n की value हो सकती है 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 तक up to n तक हो सकती है तो उसको मैं कैसे दिखाऊंगा दोस्तों A की power 1 upon n और अगर ये B क बराबर आता है तो इसका मतलब है कि B की power n बराबर A के होना चाहिए यह हमारा क्या है दोस्तों एक general concept है general concept में हम इसको इस तरह से दिखाते है ठीक है तो दोस्तों जहां हमने बात करी जिससे अगर मैं कहता हूँ root 2, root 3, root 5, ठीक क्योंकि इनकी जो value होती है दोस्तों एक अबर नहीं होती है दोस्तों इसको परिमे संख्याएं बोला जाता है ठीक है और कुछ ऐसे number होते हैं जो की P upon Q की form में नहीं लिखे जा सकते हैं ठीक है और ऐसे संख्याओं को क्या बोला जाता है दोस्तों अपरिमे संख्याएं बोला जाता है ठीक है अपरिमे संख्याएं हैं वो आप देख सकते हैं जैसे की रूड दो, रूड तीन ठीक है, रूड पांच ये आपकी दोस्तों एक अपरी में संख्याओं के एक्जामपल हैं इसी तरह से हम इसको आगे भी एक्स्टेंट कर सकते हैं जैसे दो का मैं कहा निकालूं घंमूल ठीक है, ये घंमूल निकालूं ऐसे ही मैं तीन का घंमूल निकालूं ठीक, पांच का मैं घंमूल निकालूं ठीक, तो दोस्तों इसी तरह से ये जो सारे के सारे हैं, इनको क्या बोला जाता है, S-U-R-D-A सर्ड्स करके इनको बोला जाता है ठीक है या फिर आप इसको गहतांक या करनी के नाम से भी जान सकते हैं ठीक है अब दोस्तों इनके बीच के कुछ नियम होते हैं जो की बहुत important है जिनको की law of exponent बोला जाता है इनके बारे में भी हम discuss करेंगे लेकिन उससे पहले हम कुछ विसे सूत्र हैं उनको भी याद कर ले A के वर्गमुल गुणा B के वर्गमुल के बराबर यह बहुत important formula है आपको बिल्कुल इसको याद कर लेना है इसी तरह से दूसरा formula भी आप याद करेंगे कि जो square root of A बटे B बराबर होता है square root of A बटे square root of B ठीक हो गया यह दो महतोपून formula है जिनको आपने दोस्तों बिल्क कुछ law of exponent या फिर आप इसको law of indices भी बोल सकते हैं ठीक है मैं यहाप लिख रहा हूँ law of exponent ठीक है law of exponents तो दोस्तो law of exponents क्या कहते हैं इनके बारे में discuss करते हैं तो देखें दोस्तों जो सबसे पहला important law of exponent है वो मैं यहाप लिख रहा हूँ आप इसको याद करेंगे देखें क जिया होता है कि A की power M गुड़ा A की power N ठीक है यह देखें दोस्तों इसको बोलते हैं base और यह अपकी है power क्योंकि जैसे मैंने भी आपको बताया कि आप किस तरीके से A की power M और A की power N को लिख सकते हैं जैसे कि A की power M का मतलब यह है कि A को आप M time गुणा करते हैं ठीक है इसी बार गुणा करते हैं ठीक है तो यहाँ पर दोस्तों यह जो घातांक का नियम है यह law of exponent है उसके according क्या होता है यह हो जाता है A की power M धने ठीक है तो very important rule most important rule है कि A की power M गुणा A की power N बराबर होता है A की power M plus N ठीक है दूसरा rule जो होता है दोस्तों आपको यह भी याद करना प M बटे A की घात N बराबर होता है A की घात M minus N ठीक हो गया यह भी एक बड़ा important rule है ठीक है दोस्तों यह rule आपको बिलकुल याद करने पड़ेंगे ठीक है आप इसी rule को दोस्तों दूसरी तरह के से भी लिख सकते हैं देखिए इसको आप ऐसा भी लिख सकते हैं अगर यह वा M minus N के बराबर होता है ठीक हो गया यानि कि जब आप नीचे से अगर आप किसी चीज को उपर ले जाते हैं तो पावर में क्या हो जाता है माइनस हो जाता है ठीक है यह चीज आपको याद करनी पड़ेगे ठीक है जैसे कि मैं कहता हूं जो A का power 2 है तो मैं उसको लिख सकता ह 1 upon A की घात minus 2 ठीक है इसी तरह से अगर मैं लिखता हूं 1 upon A की power 3 तो यह उपर जाके बन जाएगा A की power minus 3 ठीक है तो अगर जो power है वो plus में है तो उपर जाके वो क्या बन जाएगी minus में चले जाएगी और अगर उपर वाली plus में है तो नीचे जाके वो क्या बन जाएगी minus मे बराबर होता है A की घात M गुणा N ठीक है ये एक और बड़ा important रॉल है जिसको आपने याद करना है A की घात M गुणा A की घात N बराबर होता है A की घात M N ठीक है अब दोस्तों मैं इसके आपको example भी देता हूँ देखे सबसे पहला हमने रॉल पड़ा था A की घात M गुणा A की घात N बराबर होता है A की घात M प्लस N ठीक है आप इसको समझ सकते हैं जिसे मैं लिखता हूँ 2 की पावर 4 गुणा 2 की घात 2 ठीक है ध्यान रखना है कि यहाँ पर base सेम होना चाहिए पावर कोई बात निये different भी हो जाए तो कोई फरक ने पड़ता तो यहाँ पर हो जाएगा भी 2 की घात 4 प्लस 2 यानि कि 2 की घात 6 ठीक है बहुत सिंपल सा रूल है इसी तरह से अगर मैं दूसरा रूल देखूं तो A की घात M बटे A की घात N बराबर हो जाता है A की घात M-N ठीक हो गया तो यानि कि अगर मैं यही पर यही रूल मैं इसको रखूं तो 2 की घात 4 बटे 2 की घात 2 बराबर होना चीए 2 की घात 4-2 क्योंकि यहाँ पर 4 है यहाँ पर 2 है तो 2 की घात क्या हो जाएगा 2 हो जाएगा ठीक है अगर मैं इसका उल्टा करूं तो क्या होना चीए दोस्तों यह होना 2 की गहाद 4 बटे 2 की गहाद 2 इसको अगर मैं नीचे लेया हूं तो यह हो जाएगा बई 2 की गहाद 2-4 2-4 हो जाता दोस्तों तीक हो गया जैसे कि मैंने आपको बताया 2 की गहाद 2 को आपके लिख सकते हैं एक बटे 2 की गहाद minus 2 तीक हो गया अब इसके बाद अगला रूल देखिए जो कि मैंने आपको बताए है A की पावर M की पावर N यानि कि मैं लिखता हूँ 2 की घात 3 की घात 2 तो ये नथिंग बट 2 की घात 3 गुणा 2 यानि की 2 घात 6 ठीक हो गया ये दोस्तों आपको रूल समझ में I hope की आ रहे होंगे ठीक है इसके बाद दोस्तों आप जो अगला रूल आता है जो कि एक बड़ा important रूल है जो कि अभी हमने आपको बताया भी था कि भाई A B की पावर N A B की पावर N बराबर क्या होता है A की पावर N गुणा B की पावर N ठीक है यह ज़स्त लाइक उस रूल की तरह है जो रूड A B की बराबर होता है रूड A B बराबर होता है रूड A into रूड B ठीक है तो ऐसा ही यह कहीं न कहीं वही रूल है कि भाई यह A B की पावर है 1 by 2 क्योंकि यह 1 by 2 है तो यह A की पावर 1 by 2 गुणा B की पावर 1 by 2 ठीक हो गया बस आप correlate करते वे चले जाएए आपके formula आसानी से बनते वे चले जाएए ठीक है इसके बाद देखिए अगला rule है A B की पावर N A upon B की पावर N तो यह वैसा ही rule है जैसे कि मैंने अभी आपको बताया था A की पावर N बटे B की पावर N ठीक हो गया तो यह दोस्तों आपका rule है जो मैंने अभी आपको बताया था भी जो root of A upon B होता है वो root of A upon root of B होता है उसी तरह से यह formula बन के आ रहा है ठीक है एक और rule मैं आपको बता दूँ जो कि बहुत important है वो होता है कि A की घाट 0 बराबर होता है लेकिन इसके लिए A को क्या होना चीए non-0 होना चीए non-0 या infinity के बराबर नहीं होना चीए तो अगर A कोई non-0 नंबर है तो उसकी घाट अगर हम 0 करेंगे तो वो 1 के बराबर होता है ठीक है आप इसको समझ सकते हैं देखिए जिसे अगर मैं A की घात 1 बट्टे A की घात 1 करूँगा ठीक है तो देखिए A बट्टे A actually कितना होता है 1 के बराबर होता है ठीक है तो यहां से अगर जो हमने अभी रूल पढ़ा था law of exponent से तो A की घात 1 minus क्या हो जाएगा 1 हो जाएगा क्यो क्या बट्टे A 1 होता है तो A की घात इसको 1 minus 1 लेख सकते हैं तो A की घात 1 बजाएगा 1 हो जाएगा ठीक है तो दोस्तों यह जो चीजे है यही हम रूल क्या कर सकते हैं 3rds में भी use कर सकते हैं 3rds में जैसे मैंने आपको बताया कि भाई आप आपने देखा कि a की गात 1 by 2 है यह a की गात 1 by 3 है यह a की गात 1 by n है इन में भी यह rule को यूस किया जा सकता है थीक है? तो भाई कैसे यूस करेंगे उसी तरह का तरीका रहेगा जैसे कि मैंने अभी आपको दोस्तों बताया कि root of a b था तो root of a b की जगर पे आप nth root of a b लिख देंगे तो क्या हो जाएगा दोस्तों यह हो जाएगा nth root of a गुणा nth root of b ठीक है या फिर आप इसको अच्छे से लिखना चाहें थोड़ा और समझ में लिखना चाहें तो a b की पावर एक बटे n बराब हो जाएगा a की घात एक बटे n गुणा b की घात एक बटे n ठीक है इसी तरह से आप दूसरे रूल को भी एक्स्टेंड कर सकते हैं जैसे कि मैंने भी आपको बताया कि a की घात एक बटे n गुणा a की घात एक बटे m है तो क्या होना चीए a की घात एक बटे n प्लस 1 बटे m ठीक हो गया जो आपका पहला रूल था ठीक है उसी तरह से हम इसको समझ सकते हैं ठीक इसी तरह से दूसरा रूल भी हम समझ सकते हैं जैसे कि भई A की घात है 1 बटे N बटे A की घात है 1 बटे M ठीक हो गया तो rule से हो जाएगा A की घात 1 बटे N माइनस 1 बटे M ठीक हो गया तो ये rule भी आप I hope की समझ में आपको आ रहा होगा ठीक है तो ऐसे करके दोस्तों हम इसको solve कर सकते हैं इसके अलावा देखिए और भी इसके कई सारे rule आप बना सकते हैं लेकिन इंप्रोवाइशन करने वाली बात होती है और कुछ नहीं होता है जैसे मैं मुझसे कोई बोलता है A का स्क्वार रूट है ठीक है मतलब कि A का एनफ रूट है की पावर अगर मुझे कोई M बोले निकालने को तो क्या होगा दोस्तों आप बताईए क्योंकि आप जानते हैं कि इसकी जो value होती है यह होती है A की घात एक बटे N तो की पावर क्या हो जाएगा M तो यह कुछ ही नहीं है A की पावर M की बटे N ठीक है M बटे N लिख सकते हैं जैसे गिए अभी हमने पड़ा कि अभी A की पावर M की पावर N क्या होता है A की पावर M इंटो N होता है है न तो यहां से हम इस rule को समझ सकते हैं अब देखे इसको मैं ऐसा लिख सकते हूँ A की घात M की पावर एक बटे N m can be written as, देखिए, इस तरह से इसको लिखा जा सकता, यह, ठीक है, यानि कि power चले गई अंदर, और फिर आप उसका क्या ले लीजे, nth root ले लीजे, यानि nth root of a का, आपने जब power m ली, तो वो a की power m के nth root के बराबर होता है, तो ऐसे करके आप rules को follow कर सकते हैं, कई तरह के rules आप बना सकते हैं, ठीक है, इसी तरह से दोस्तों, जैसे कि हमने पढ़ा था, a बटे b का square root है, कि अगर हम nth root ले, तो ये a के nth root, बटे b के nth root के बराबर होगा, ठीक हो गया, ऐसे ही दोस्तों, हम और भी इसको आगे extend कर सकते हैं, जैसे कि मैं बोलता हूँ, a का nth root है, और फिर मैं उसका भी mth root ले लेता हूँ, तो आप इसको किस तरह से लिख सकते हैं, देखिए, आपको इसको कुछ नहीं करना होगा, देखिए, आपको पता है कि इसका मतलब क्या है, और इसका मतलब क्या है, देखिए, अंदर वाले का मतलब है, a की पावर एक बट्टे n, और जो बाहर वाले का मतलब है, एक बट्टे m, ठीक है, अब ये दोनों हो जाएंगे multiply, तो एक ही पावर हो जाएगा एक बट्टे mn ठीक हो गया और आप इसको लिख सकते हैं square root यानि की mnth root of a ठीक हो गया यानि की आप इन दोनों का गुड़ा कर सकते हैं ठीक तो ये दोस्तों आपके नियम थे करनी के या आप इसको law of search बोलिए law of exponent बोलिए आपके मरजी है आप इसको थोड़ा सा extend करके आप आसानी से इसके प्रशनों को solve कर सकते हैं अभी हम आप इसको प्रशनों में बताएंगे लेकिन एक और important rule है जिसका नाम है cyclicity ठीक है उसके बारे में एक बार discuss कर लेते हैं क्योंकि उससे बहुत अच्छे लेवल के प्रशना आते हैं और उनको जब हम discuss कर लेंगे तो फिर आगे के प्रशना आपके लिए बहुत easy हो जाएंगे तो दोस्तो अब हम बात करेंगे cyclicity of numbers की जो हमारे digits है 0 से लेके 9 तक के इनकी cyclicity यानिकी इनका चक्रिय करम आपको पता होना चाहिए ठीक है अब यहाँ पर दोस्तों चक्रिय करम का मतलब यह है कि इनकी जब हम power करेंगे power में 1,2,3,4,5,6,7,8 से लेके 1000 कितनी power करेंगे तो इनका कैसा pattern रहता है क्या रहता है क्रम इनका क्योंकि दोस्तों यह चक्र मारते हैं और दुबारा से अपने digit पर आ जाते हैं ठीक है तो इसका चक्रिय करम दोस्तों क्या है एक है ठीक है इसी तरह से 1 की power 1 करेंगे 1 की power 2 करेंगे 1 की power 3 करेंगे यानि की अंत में 1 ही आएगा ठीक है तो इसकी cyclicity भी दोस्तों कितनी है 1 है इसी तरह से अगर आप दोस्तों बात करते हैं 5 की तो 5 का दोस्तों आप क्या करेंगे पाँच की पावर एक करिए तो क्या आता है पाँच आता है पाँच की पावर दो करेंगे दोस्तों तो पाँच पंजे पच्चेस तो अंत में पाँच ही आएगा पाँच की पावर तीन करेंगे तो भी दोस्तों आपका पाँच ही आएगा यानि जो पाँच की साइकल है वो आफ दोस्तों कुछ number ऐसे होते हैं तो 16, यानी कि चार का स्क्तुर करेंगे तो 6 आ जाएगा और फिर इसके बाद दोस्तों, अगर आप दुबारा से इसको multiply करेंगे तो दोस्तों last में क्या जाएगा, भइ, 4 या जाएगा ठीक है क्योंकि 6 चकों क्या हो जाता है 24 यानि कि आप 4 की power 4 की power 4 करेंगे तो इसकी cyclicity आपकी क्या हो जाती है यानि कि 2 के बाद ये क्या करता है repeat करता है ठीक है तो पहले में जब square करेंगे तो 6 आएगा फिर 12 से गुणा 4 करेंगे तो 24 आजाएगा ठीक है तो इसकी cyclicity आपकी क्या है दोस्तों आपकी 2 है और इसी तरह से आप 9 की देखेंगे तो 9 गुणा 9 कितना होता है 81 होता है और फिर आप इसको जब 9 से करेंगे multiply तो आपका अंते में 9 आजाएगा यानि कि जो 9 की cyclicity भी हो दोस्तों कितनी है 2 है यानि कि 9 की power जब 2 करेंगे तो उसके बाद क्या होता है repetition होता है ठीक अब दोस्तों बात करते हैं जो मैत्वपूर्ण है वो है सबसे पहले 2 इसके बाद है 3 फिर है 7 ठीक और इसके अलावा 8 ठीक हो गया दोस्तों इन numbers की cyclicity 4 है ठीक है cyclicity 4 है कहने का मतलब यह है कि आप 2 का square करेंगे तो दोस्तों आएगा 4 फिर 4 का square करेंगे यानि कि 4 को अगर आप 2 से multiply करेंगे तो फिर आपका आता है 8 ठीक है और फिर 8 के बाद क्या आता है 6 क्योंकि 8 को 2 से multiply करेंगे तो 16 आएगा और फिर इसके बाद जब 6 को multiply करते है तो फिर 2 आता है इसका मतलब यह है कि जो 2 की cyclicity है वो दोस्तों आपकी कितनी है 4 है ठीक है ऐसे दोस्तों अगर आप 3 की बाद करें तो 3 का अगर आप जब square करेंगे तो आता है 9 ठीक है फिर 9 को 3 से multiply करेंगे तो आएगा 27 फिर इसके बाद आएगा 1 और फिर इसके बाद दोस्तों आता है 3 यानि कि इसकी cyclicity भी कितनी है दोस्तों 4 है ठीक है ऐसे ही दोस्तों आप क्या कर सकते है 7 की कर सकते है तो 7 का जब आप square करेंगे तो आता है 49 यानि कि 9 फिर आप इसको 7 से multiply करेंगे 7 नमा होता है 63 उसके बाद 3 के बाद फिर 7 को 3 से multiply करेंगे 7 एक केस आप फिर 7 ही कम आ जाता है 7 तो ये दोस्तों इनका pattern है जो कि आपको याद रखना पड़ेगा ठीक है ऐसे ही दोस्तों फिर आप 8 से करिए तो 8 का square करते हैं तो कि इतना आता है 64 यानि कि 4 आएगा 8 चको होता है 32 यानि कि आएगा 2 और फिर इसके बाद 8 से multiply करेंगे 6 और 8 ची के हो जाता है 48 यानि कि cyclicity आपकी कहा रही है 4 आ रही है ठीक है तो ऐसे आपको दोस्तों इनके cyclicity को याद रखना पड़ेगा हलंकी दोस्तों हम एक general rule बना सकते हैं कि अगर आप 4 कर दे power में तो number क्या होता है repeat होता है देखिए कोई फरक नहीं पड़ता है देखिए अगर आप देखें जिसे हमने जब बात करी चक्रिय करम में यहाँ पर जब मैं चक्रिय करम की बात कर रहा हूँ तो इनका चक्रिय करम हमने बोला एक है च्छे की power एक करेंगे दस करेंगे तो च्छे ही आएगा तो यानि कि आप इसको दोस्तों directly ये भी लिख सकते हैं कि च्छे की power चार करेंगे ये भी आप याद कर सकते हैं अगर आपको ये याद नी हो पार है कि किसी का एक है किसी का दो है किसी का चार है तो बस आप एक जन्रल लॉस हमज़ लीजे कि सब का चक्रिय करम कितना होता है चार होता है इससे हमारे लिए question बहुत easy हो जाएगा यानि कि आपने क्या करना होगा पावर में अगर चार के मल्टिपल में कोई चीज है तो यानि कि उसका जो चकरी करम है जो अंतिम में जो नमबर आएगा वो उसी के बराबर हो जाएगा ठीक हो गया आप इस चीज को समझ लिए जैसे कि अगर मैं कहता हूँ वै तीन की घात अ तीन गुणा तीन ठीक है वै तीन तीया होता है नो नो तीया होता है सत्ताइस सत्ताइस तीया होता है एककासी यानि कि यहां तक तो ठीक है इसके बाद अगर आप इसको तीन से गुणा करेंगे तो आप आसानी से देख सकते हैं कि इसका जो अंतिमंक होगा वो तीन के ही ब आपको बता रहा हूँ, आपको मैं इसको चुटकियों में करना सिखा हूँगा, किस तरह से आप सको कर सकते हैं, आपको बताना है कि जब आप इसको गुणा करेंगे तो इकाई का अंक क्या आएगा, तो जब आपको दोस्तों इकाई का अंक देखना होता है तो आप इन सब को हटा दीजिए यह जो पहले के जो दो अंके न हिनको हटा दीजिए आप इनके इकाई का अंके देखी क्या है 6,8,9,2 ठीक हो गया अब दोस्ता आपने क्या करना है इनको multiply करना है लेकिन आप इसको जब multiply करेंगे तो भी आप 21 का अंके याद रखेंगे 8 चिंके होता है 48 यानि की 21 का अंका हैगा 8 गुणा होता है 9, गुणा 2 गुणा 2 यानि की 1 का अंका झाएगा 4 और यहीं पर आपका question हो गया गादम ठीक हो गया ऐसी दोस्तों हम और प्राशन करते हैं देखिए मैं आपके सामने एक और प्रश्ण लिखता हूँ यानि कि 3527 की पावर है 654 है इसका मुझे निकालना है इकाई का अंक तो दोस्तों जब मैं इकाई के अंक की बात करता हूँ तो मुझे यह हटाने पड़ेंगे बस इकाई का अंक देखना पड़ेगा यानि कि मुझे साथ की पावर 654 का इकाई अंक देखना पड़ेगा अब रूल क्या कहता है रूल मैंने आपको बताए कि जो साइकलिसेटी होती है वो कितनी की होती है दोस्तों चार की होती है यानि कि आपको दोस्तों क्या करना पड़ेगा इसको 4 से डिवाइट करना पड़ेगा देखे मैंने आपको बताया था 4 से डिवाइट करने के रूल मैंने आपको बताये थे आप इसको 4 से डिवाइट करिए ठीक है चारतियां हो जाता है 12, ठीक हो गया, यानि कि आप यह मान के चलिए कि इसमें से 163 गुणा 4 यह तो गया बेकार, ठीक है, यानि कि जो 4 का मल्टीपल है वो तो यहां पर आ गया, अब कितना बचेगा दोस्तों, रिमेंडर बचेगा, तो रिमेंडर को आप सिंप्ली लिग दी था मैंने दोस्तों कि आपको, कि जो साइकलिसिटी है, 4 है, तो बस आपनी क्या करना है, जहां तक वो 4 से डिवाइड हो रहा है, उसको लिखो बाकी के रिमेंडर को छोड़ दो, मतलब कि जो बाकी का जो पार है उसको आप हटा दीजे, ठीक है, तो बई सीधी बात है कि यह नहां पर आपनी क्या करना है, इसको आपने लिख देना है, और उसका जितना भी रिमेंडर आता है, उसको आपने लिख देना है, और कुछ हुनी करना है, तो यानि कितना हो जाएगा, 7 का स्क्वाइर करेंगे तो आएगा 49, यानि कى जो इसका आंती मgovern का जाएगा वो 9 सकते हैं देखिए हम कैसे चुटकियों में इसको कर सकते हैं देखिए मैं फिर से लिखता हूँ 7 की पावर है 65 गुणा 6 की गहत है 41 गुणा 3 की गहत है 57 ठीक है आपको क्या करना है इसका इकाई कांक निकालना है दोस्तों इसको 4 से डिवाइट करिए जो रिमेंडर बसता उसक ठीक है यहाँ पर दोस्तों अगर आप 4 से डिवाइट करेंगे तो रिमेंडर बचेगा फिर से 1 आप डिवाइट कर सकते हैं और इसी तरह से आप 3 से जब आप इसको भी डिवाइट करेंगे 4 से मुझे इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि सैकलिसिटी किसकी क्या है मैंने ज सैकलिसिटी सबकी 4 मान के चलो इसको आप 4 से डिवाइट करिए 4 इकम होता है 4 और यहाँ पर बचेगा आपका 17 तो 4 चको हो जाता है 16 तो यहाँ पर भी बच जाएगा 1 ठीक हो गया अब इसके बाद आपको क्या करना है साची के होता है 42 यानि कि आपको लिग देना है 2 गु आप इसको सरफ देखके ही इस तरह के कोशिनों को सॉल्फ कर सकते हैं और दोस्तों मैं आपको प्रैक्टिस करवा लेता हूँ कुछ प्रशन जो कि पूरू में बैंक पियो परिक्षा में आ चुके हैं देखिए एक प्रशन आया था 2137 की पावर है 753 इसमें आपको बताना ह है कि इसका इकाई कंक क्या होगा दोस्तों यह परिक्षा में 2015 में प्रशन आ चुका है तो कैसे करेंगे सबसे पहला आप इसको काट दीजे कोई दिकत नहीं है 7 की पावर हो जाएगा 753 ठीक हो गया अब दोस्तों मैंने पहली बताया इसको आपने क्या करना है चार से डिव अब चार सत्य अठा है चार अठा होता है 32 ठीक है 32 और इसके बाद कितना बचेगा तीन बचेगा और चार अठे हो जाता है 32 यानि कि आपके पास रिमेंडर कितना बच जाता एक यानि कि 7 की पावर क्या बच जाएगा 1 बच जाएगा तो भई 7 इसका क्या हो जाएगा दोस दोस्तों SSE परिक्षा 2015 में आ चुका है इस प्रश्ण को देखी कितनी हम जल्ली solve कर सकते हैं मुझे कोई फरक नी पड़ता कि यहाँ पर क्या है मुझे सिर्फ एक आइक कंक देखना है तीन की पावर है दो हजार तीन मुझे इसको क्या कर देना है चार से दिवाइट कर देना है और बस रिमेंडर को लिख देना है तो चार से अगर मैं इसको दोस्तों डिवाइट करूँगा तो चार पंजे हो जाता है बीस और फिर मुझे पसता है कि इसके बाद जो रिमेंडर बचेगा वो तीन बच जाएगा इसके अलावा भी देखिए एक और प्रश्ण है जो कि मुझे दिखाई दे रहा है यहाँ पर देखिए 22 की पावर है 23 ठीक है 22 की पावर है 23 इसको हटाई है 2 की पावर लिखे 23 इसको 4 से डिवाइट कर दिये 4 पंजे होता है 20 तो 2 की पावर बज़ जाएगा 3 और यहाँ पर प्रश्ण में आपको बताता हूँ जैसे कि है यह सारे प्रश्ण पूर परिक्षा में आ चुके हैं 7 की पावर है 105 7 की पावर 105 है तो आपको क्या करना है इसको 4 से डिवाइट करना है 4 से आप इसको डिवाइट करिए 7 की पावर हो जाएगा वे कितना 4 दूनी होता है 8 और यहां पर बचेगा 2 चाड़ चीके हो जाता है 24 यानि की एक बच जाएगा तो 7 इसका राइट आंसर हो जाएगा ठीक है इस तरह से दोस्तों आप इसको कर सकते हैं और भी आपको प्रश्ण बताता हूँ देखिए किस तरह से आप इसको करते वे चले जाएंगे और भी आपको क्या करना है। इसमें एक आई अंक देखना है तो यहां पर आप 7 की पावर इसको लिख दिजे 153 ठीक है और ये लिख दिजे 1 की पावर 72 अब 1 की पावर 72 तो आप simplemente मानते हैं कि 1 ही होगा बस यहां पर आपको खेल खेलना है 7 की पावर 153 है इसको डिवाइट करिए 4 से तो 4 तियां होता है 12 ठीक है और इसके बाद बचेगा 3 4 अठे हो जाता है 32 यानि कि 7 की पावर 1 बच जाएगा तो 7 is the right answer ठीक है 7 इसका right answer जाएगा ठीक है और भी देख लेते हैं वही एक प्रश्ण और आ रहा है याप निकल के कि बाई एकाई अंक क्या होगा 7 की पावर है 95 माइनस 3 की पावर 58 ठीक है आप से पुछा गया है कि इसमें इसका एकाई अंक क्या होगा आजाता है 12 ठीक है यानि कि 4 दुनी 8 और 4 दुनी आट और 12 तो इसका मतलब यहां पर कितना बचेगा दोस्तों 4 दुनी 8 और 4 दुनी 12 यानि कि 7 की पावर यहां पर क्या बच जाएगा 3 बच जाएगा ठीक है minus ऐसी ही यहाँ पर भी आप करेंगे तो 4 कम होता है 4 और 4 चको हो जाता है 16 यानि कि 3 की power 2 बच जाएगा 7 3 जा होता है 21 21 into 7 यानि कि अगर आप देखें तो 7 7 जा कितना होता है 7 7 जा होता है 49 और 9 7 जा कितना होता है 63 3 तो यहाँ पर आजाएगा 3 और 3 की power 3 का square है तो 3 का square कितना हो जाएगा 9 हो जाएगा अब दोस्तों 3 में से 9 माइनस हो नहीं सकता तो इसका मतलब क्या करना पड़ेगा एक कैरी लेना पड़ेगा तो 13 में से आप 9 को माइनस करेंगे तो 6 बन जाएगा देखे बैंक पियो में प्रशन आ चुका है और बहुत एजिली हम इसको कर सकते हैं और भी मैं आपको प्रशन बदाते वेजाता हूं ऐसे ही दोस्तों आगे का प्रशन देखते हैं जैसे कि एक और प्रशन यहाँ पर देख रहा है 3 की power 61 इंटू 6 की power है 43 गुणा है 7 की power 82 इसमें दोस्तों आपको एकाई यंकर निकालना है आपको कुछ निकालना है 3 को अगर आप 61 से को डिवाइट करेंगे 4 से तो आपका remainder बचेगा 1 6 इसको अगर आप डिवाइट करेंगे 6 चीका होता है 36 तो यानिकि आपको बताब 6 की जो cyclicity होती है वो एक होती है तो आप आसानी से भी कर सकते हैं 7 7 जा होता है 49 यानिकि 9 आजएगा 6 3 हो जाता है 18 यानिकि इसका बचेगा 8 और 8 नमा होता है बहुत तर यानिकि अंतों में बचेगा 2 ठीक हो गया यानिकि 2 इसका राइट आंसर है ठीक है आगे बढ़ते हैं एक और प्रशन देख लेते हैं ठीक है एक और प्रशन जो बड़ा अच्छा प्रशन है देखिए जो 17 की पावर है 1999 ठीक प्लस 11 की पावर है 1999 माइनस 7 की पावर है 1999 ठीक हो गया दोस्तों, आपको क्या करना है, इनके IFA upload अंगों को निकालना है, ठीक है, अब आप देखिए, इकाई के अंगों को निकालने के लिए, पहले तो आप 17 की जागा पर ञिए, 17 की जागा पर एक लिगदीजी, 11 की जागा पर एक लिगदीजी, कोई फरक नी पढदा, तो इसका I एक ही आएगा, माइनस 7 की पावर लिख दीजिए आप 1 9 9 9, ठीक है देखा जाए तो अब अगर आप इसका 1 आई का अंक दोस्तों निकालेंगे तो यहां का जो 1 आई का अंक दोस्तों वो कितना आएगा, क्योंकि आप देख सकते हैं क्योंकि यहां पर 7, चाहे 17 हो, चाहे कुछ हो यहां का एक आई का अंक दोस्तों आप देख सकते हैं कि भाई, यह आजएगा आपका 7 ठीक है, क्योंकि यहां पर आप देखेंगे तो 1 9 9 8 होता है जो 1 9 9 8 होता है आप अगर देखें तो 9 8 तक, 9 8 तक 4 से यह डिवाइट हो जाता है ठीक है, चार इकम 4 चार दुनिया, नहीं, एक सेकंड 9 8 नहीं, अगर आप इसको डिवाइट करेंगे 96 तक डिवाइट हो जाएगा न, 96 तक ठीक है, अच्छा चलिए एक बार मैं इसको देख लेता हूँ 4 चको 16 ठीक है, 4 चको हो गया 16 और कितना बचेगा, 3 बचेगा 4 नमा होता है 36 और यहाँ पर कितना बचेगा, 4 नमा 36 ठीक है यानि कि 3 बचेगा, ठीक हो गया एक बार मैं इसको थोड़ा सा यहाँ से रिवाइट करके कल लेता हूँ तो यहां पर से देखिया, यह 2000 में चल आ था, ठीक है, 7 की power बच जाएगा 3, ठीक, प्लस यहां पर बच जाएगा 1, और यहां पर भी बच जाएगा 7 की power 3, ठीक हो गया, तो 7 की power 3 का मतलब दोस्तों क्या हुआ, यह दोनों तो आपके दोस्तों एक तरह से cancelled out हो जाएगा, क्यो one आ जाएगा ठीक है I hope कि आपको इस समझ में आ गया होगा simply आपने क्या करना था उप चाहते तो आप उपर भी काट सकते थे लेकिन फिर भी आप इसको थोड़ा सा solve करने के मकसद से देखेंगे तो आप इस तरह से दोस्तों आप इसको कर सकते हैं ठीक है तो ये दोस्तों आपको I hope कि आपको समझ में आ रहे होंगे और आज के लिए हम इतना ही करते हैं क्योंकि वर्ना वीडियो थोड़ा लंबी हो जाएगी मैं कल आपको थोड़ा सा और भी इसके कुछ अच्छे प्रशने करवाऊंगा हलें कि आज का जो टॉपिक था मेरा मैं सर्ट्स के कोउशन मुझे करवाने थे हलें कि चलो हमने लास्ट मिया आपको सरिफ गहत अंक और कुर्ड़नी के जो सैक्लिसीटी वाल एक प्रशन है वो करवाने का प्रयास क्या है लेकिन कल हम दोस्तों आपको square root और इस पर based कुछ questions करवाएंगे topic पर based क्यूंकि आज सर्फ हमने topic और कुछ questions करे हैं I hope कि आपको इकाई का अंकर निकालना समझ में आ गया होगा बहुत आसानी से इन प्रशनों को कर सकते हैं मुझे और भी प्रशन मिलेंगे तो मैं और भी आपको करवाऊंगा कुछ प्रशन क्योंकि डूढने पड़ते हैं और इनको बनाने में कभी कभी आ समय लग जाता है ठीक है I hope कि ये वीडियो आपको समझ में आ रही होगी और आपको आगे वाले exam में help करेगी वीडियो को जरूर पूरा देखें जब दोस्तों आप स्टार्ट करते हैं तो इसको जरूर पूरा देखें और अपने दोस्तों के बीच में जरूर शेयर करें तो मिलते हैं अंगली वीडियो में till then take care and good bye